देखो टेबल बनाना कोई हार्ड काम नहीं है, बट जब मैं बोलूँ उसमें Sorting करो, फिल्ट्रेशन, Pagination, तब जाके चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड होना स्टार्ट होती हैं। इसीलिए हमारे पास काफ़ी सारी और लाइब्रेरीज हैं टेबल के लिए, जैसे कि एम यू आई की ग्रिड लाइब्रेरी, जिनकी हेल्प से हम इजीली टेबल बना सकते हैं, बट वो प्री बिल्ड कंपोनेंट होंगे, मतलब इतनी ज़्यादा कस्टमाइजेशन स्टाइल में नहीं कर सकते। So this is why we have React Table library, जो कि साइज़ में बहुत ही छोटी है और ये हेडलेस यूआई देती है, मतलब फुली कस्टमाइजेबल। मतलब टेबल हम अपनी बनाएंगे खुद ही एच टी एम एल से, लेकिन जितने भी लॉजिक हैं वो लाइब्रेरी संभालेगी। तो हमारे पास पूरी फ्रीडम होगी अपनी टेबल को किसी भी तरीके से स्टाइल करने की, राइट। एंड बिसाइड ये लाइब्रेरी मैं नेक्स्ट React के प्रोजेक्ट में भी यूज़ करने वाला हूँ। एक प्रोजेक्ट आएगा अगला React का डैशबोर्ड, और उस डैशबोर्ड को हम आगे ई कॉमर्स में भी यूज़ करेंगे। सो उस प्रोजेक्ट में React Table का यूज़ करने वाला है सारे टेबल बनाने के लिए। So it would be better इसे ढंग से समझो और आगे तक के लिए बेनिफिशियल ही रहेगा। So if you are new to this channel, I am Abhishek Singh and you are watching 6 Pack Programmer. इस पे web development से रिलेटेड ही वीडियोस आती रहती हैं, and if you are interested in that make sure to stay subscribed. So without further ado let's get straight into the video. PW Skills has launched a new course, building microservices in Java, and the best part is they are offering job assurance. Job assurance up to 9 month course complete करने के बाद। इस कोर्स में तुम्हें सिखाया जाएगा Java, web frameworks of Spring, और सिखाया जाएगा how to build a web application using Spring Boot, working with distributed application, microservice architecture, system design, DSA और डिज़ाइन पैटर्न, जो कि ऑप्टिमाइजेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सब सिखाने के बाद कुछ प्रोजेक्ट बनवाए जाएंगे, जैसे कि स्प्रिंग बूट की हेल्प से student API, Spring Cloud, servlet JSP। इस कोर्स का ओरिजिनल प्राइस है 40,000, but now it is available for 20,000 और मेरा कूपन कोड AB2000 use करके एडिशनल 2,000 ऑफ मिल सकते हैं। And not only this course, Physics Wallah के और भी कई सारे कोर्सेज हैं जावा के लिए, डेटा साइंस के लिए, डेटा एनालिसिस के लिए, जिस फील्ड में जाना हो। और पढ़ते पढ़ते कहीं भी कंफ्यूजन हुई है तो उस केस में Physics Wallah also has doubt support, 12 hours daily one to one doubt support. And इसके अलावा you will also get PW lab access, which is a virtual lab with free access to numerous premium software. अब कॉस्टली सिस्टम और सॉफ्टवेयर खरीदने की जरूरत नहीं है कोर्स के दौरान रियल लाइफ प्रोजेक्ट बनाते हुए। Physics Wallah also has job ready activities, जैसे रेज्यूमे बिल्डिंग हो गया, मॉक इंटरव्यूज, जो कि मेक श्योर करेंगे that you are job ready. And in Physics Wallah you will get to mentored by experts who are working already in Google, Paytm, Microsoft, LinkedIn etcetera. इस कोर्स की ड्यूरेशन रहने वाली है 12 मंथ और ये लॉन्च होगा सेवेंथ अक्टूबर को। अब इसके लिए career with ten X growth with Physics Wallah. Use my coupon code AB2000 to get additional 2000 rupees off. So देखो React Table सिखाने के लिए अब मैं एक वीट से ऐप बनाऊंगा, N P M. You can also use create React app, पर मैं वीट यूज़ कर रहा हूँ। N P M create Vite at the rate latest, इसी फोल्डर के अंदर बना रहा हूँ मैं। And I will choose React, and इस वीडियो के लिए जावास्क्रिप्ट का वर्जन। इसी के साथ एन पी एम आई, ताकि सारे नॉन मॉड्यूल्स आ जाएँ। सो हो चुके हैं। अब N P M I React Table straight forward directly install करेंगे।
Package dot JSON and you will see React table आ चुकी है, right. Okay, N P M run dev करूँगा ताकि सर्वर स्टार्ट हो जाए। ये देखो इस पर हो चुका है, सी इट इज़ वर्किंग। अब वापस आते हैं, मिनिमाइज़ करता हूँ इसको और थोड़ी क्लीन अप करता हूँ, फाइल नहीं चाहिए ये। इंडेक्स में से कुछ नहीं हटाया मैंने, ऐप खाली कर दूंगा, आर एफ सी रहेगा बस, ठीक है। एज इट इज़ अभी ऐप है हमारी, ठीक है। सो टेबल अगर बनाते हैं, मैं डायरेक्ट टेबल बना के दिखाता हूँ। पहले इसको दिया कंटेनर, इसके बीच में अगर टेबल टैग लगा दूँ मैं, ये हमारी टेबल है। हमने फॉर्मेट देखा क्या होता है टेबल का, टेबल हो गया। उसके बाद टी हेड जिसमें कि हेड हेडिंग आएंगी टेबल की, हेडर पूरा, उसके बाद टी बॉडी, ठीक है। फुटर वगैरह भी आता है बट बेसिक यही, ठीक है। अब टी हेड में हम टी आर देंगे, टेबल रो, और बॉडी के अंदर भी, मतलब जो जो रो ऐड करनी है वो टी आर से ही होती है ना। और बोल्ड करने के लिए हम टी एच देंगे, ठीक है। इसमें मान लो मैंने पहले लिख दिया आईडी, दूसरा हो गया जेंडर, तीसरा हो गया अमाउंट या सैलरी जो भी है। ओके, सो ये तीन कॉलम वाली टेबल बन गई। अब मुझे अगर बॉडी देनी है तो कैसे दूंगा, बॉडी में डेटा देना हो तो टी आर टैग लगाऊंगा अगेन रो, और जैसे ये तीन हेडिंग के लिए दिए हैं वैसे इसमें तीन टी डी दूंगा डेटा के लिए। सो, अब ये रो इसके कॉरस्पॉन्डेंस रहेगी, इसमें तीन बनाता हूँ मैं, वन टू थ्री, ठीक है। ये रो इसके कॉरस्पॉन्डेंस, मतलब रो में पहला टी एच है I D और इसका टी डी है, तो इसके इससे मैच होगा। I D के नीचे ये आएगा, जेंडर के नीचे टू आएगा, सैलरी के नीचे ये आएगा, और ऐसे मैं ऐड करता जा सकता हूँ जितनी भी मुझे रो ऐड करनी है। फॉर एग्जांपल I D one हो गई, और अगर जेंडर करना हो मेल, सैलरी हो गई ये, तो सेव करूँ, यू विल सी आ चुका है, ठीक है। और डिफ़ॉल्ट स्टाइलिंग है तो मैं थोड़ी हटाता हूँ, मैंने पूरी इंडेक्स फाइल क्लियर कर दी, बस ये तीन चीज़ें हैं, ठीक है। सो यू सी टेबल आ चुकी है, ठीक है। एंड अगर मुझे नई रो ऐड करनी है तो मैं इसे कॉपी करूँगा, नई रो टू, और मेल ये मान लो इसकी सैलरी है फोर्टी फाइव थाउजेंड, रिलोड करूँगा, you see it is working. अब इसमें और उसमें क्या फ़र्क है जो हम React Table से टेबल बनाएंगे, क्योंकि टेक्निकली अगर मेरे पास ऊपर मान लो डेटा की एरे है, ऊपर एक एरे बनाता हूँ मैं कॉन्स्ट, सो देखो मैंने डेटा नाम की एरे बनाई और इसमें तीन ऑब्जेक्ट हैं जिसमें कि आईडी जेंडर सैलरी है, ठीक है। अब मैं क्या कर सकता हूँ, इनस्टेड ऑफ दिस मैं इस पर मैप कर दूंगा सिंपली डेटा डॉट मैप, और इसको रिटर्न करा दूंगा डायरेक्टली, ठीक है। और यहाँ हार्ड कोड डेटा की बजाय डायनामिक डेटा, आईडी में आईडी, जेंडर में जेंडर और थर्ड विल बी सैलरी, ठीक है। और की भी पास कर देंगे आई डॉट आई डी, ठीक है। Okay, so if I save और इसको देखूँ, यू विल सी एग्जैक्टली वैसा आ गया जैसा हमें चाहिए। तो React Table की ज़रूरत ही क्या पड़ गई, क्योंकि अनलाइक एम यू आई ऐसा भी नहीं है कि बस हमें डेटा पास करना है एक ग्रिड कंपोनेंट में पूरी टेबल बन जाएगी, लिटरली ऐसा नहीं है। React Table का हमें लिटरली इसी स्ट्रक्चर में बनानी है। अभी दिखाता हूँ मैं क्या। तो सबसे पहले हम कैसे बनाएंगे, ये फॉर्मेट देख लिया, ओरिजिनल फॉर्मेट ओ जी। सो हम React Table इंपोर्ट करेंगे और इसमें से कुछ चीज़ें चाहिए हमें। सबसे पहले यूज टेबल हो, सो सबसे इम्पोर्टेंट यही हो गया। अब इसको लेंगे यहाँ और टेबल बना देंगे। Const table is equal to use table, call किया इसको। अब इसमें ऑप्शंस पास करने हैं। सो ऑप्शन जो है वो ऑब्जेक्ट होगा जिसमें कि रो और कॉलम आना चाहिए। So first thing will be column and second thing will be data. ये दो चीज़ों में पास करनी है टेबल को यूज़ करने के लिए। अब ये कहाँ से आएगा? सो, देखो नॉर्मली क्या होता है, हम कॉलम ऊपर ऐसे बना सकते हैं, जैसे डेटा भी अभी तो ऊपर, तो डेटा एज इट पास कर दिया, कॉलम ऊपर बना लिए, const column, this will also be an array, array of object. अब इसमें दो चीज़ें देनी है। अब देखो टाइप स्क्रिप्ट यूज़ कर रहे थे तो पता लग जाता क्या क्या देना है, बट मैं तब भी बता देता हूँ। अगर मान लो मैं ऑन द स्पॉट यहाँ पे इसको एरे दूँ, एरे ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है। सो यहाँ क्या देना है तो मुझे इस यूसी हेडर, हेडर दिया मान लो कोई, और देना एक्सेसर, तो ऑब्जेक्ट होगा ये। और देखो इसको ऑलरेडी पता है एक्सेसर क्या है, क्यों पता है, क्योंकि हमने डेटा नीचे पास किया हुआ है। सो फॉर एग्जांपल आईडी इस फॉर्मेट में होना चाहिए हमारा ऑब्जेक्ट, कॉलम एरे का ऑब्जेक्ट इस फॉर्मेट में होना चाहिए। तो मैं इसको हटाऊंगा, ऊपर से ही ले रहे हैं अभी हम कॉलम, लेकिन यहाँ फॉर्मेट बदल दूंगा मैं ये। तो हेडर और एक्सेसर, इसका मतलब क्या है, देखो हमने आईडी पास किया है और हेडर होगा आईडी, बेसिकली इसी फॉर्मेट बना रहे हैं, आईडी जेंडर सैलरी, ठीक है। सो एक हो गया इसका, दूसरा तीसरा, दूसरा था जेंडर, एक्सेसर में जेंडर और नीचे सैलरी और यहाँ भी सैलरी। सो इनमें फ़र्क क्या है हेडर और एक्सेसर में, ये है जो दिखेगा यूआई में और ये है, इसको आईडी की तरह समझ सकते हो।
ठीक है। तो अगर मुझे इस वाले कॉलम का कोई डेटा चाहिए तो मैं उसके एक्सेसर का यूज़ करूँगा, आईडी का, ठीक है, इस टाइप से। सो हमने कॉलम बना लिया और डेटा भी बना रखा है, हमने एज इट इज़ पास कर दिया। अब टेबल को क्या करेंगे, अब टेबल के अंदर बहुत सारी चीज़ें होंगी, देखो टेबल डॉट करते कितनी सारी चीज़ें दिख रही हैं। सो रादर टेबल पूरी लेने के ऑन द स्पॉट इन्हें डिस्ट्रक्चर कर देंगे क्या क्या चाहिए, राइट। सो क्या क्या लेना हमें, एक तो लेना है गेट, देखो गेट डालते कितनी चीज़ आ गई। एक तो गेट टेबल प्रॉप्स, ठीक है, get table body props, header group, और लेना रो, रोज। सो बेसिकली जो हमने डेटा पास किया है इस वक्त हमें रो के अंदर मिल जाएगा डेटा वो, एंड इसके अलावा लेना है प्रिपेयर रो। सो ये कुछ चीज़ें जो हमें लेनी है, ओके। अब इन्हें यूज़ कैसे करेंगे, देखो नीचे जो टेबल है एज इट रहेगी, बस हमें करना क्या है कि गेट टेबल प्रॉप्स जो है ये प्रॉप्स रिटर्न करेंगे कुछ, और मैं इसे स्टोर करूँ किसी वेरिएबल में, कॉल कर दूँ इसको, सो यूज से टेबल प्रॉप्स दे रहे हैं, ठीक है। सो इससे हमें प्रॉप्स मिल जाएंगे, तो हम उसे जो भी प्रॉप्स मिले या तो ऐसे कर दें और फिर से ऐसे रख दें, डॉट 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 प्रॉप्स, ठीक है, ये भी चलेगा, या फिर डायरेक्ट इसको ही कॉल कर दो इसमें, बोथ वेज वर्क, और ऐसा ज़्यादा सही है, या फिर ऊपर कर सकते हो, मर्जी है। अब क्या हुआ है, सारे प्रॉप्स हमें पास करने थे, टेबल प्रॉप्स में कर दिया। नीचे बॉडी में चेंजेस करने से पहले हम सबसे पहले करेंगे टी हेड में, है ना, हेडर देखते हैं। तो इसमें मैं नीचे कर देता हूँ उसको, ताकि ये वाला भी रेफरेंस देखते रहें और जो मैं लिख रहा हूँ वो भी दिखता रहे, क्या डिफरेंस है। अब सबसे पहले टी आर टैग जो है, इसे लगाने से पहले यहाँ लिखेंगे हम हेडर ग्रुप, इस पर डॉट करूँगा, एरे तो मैप करूँगा ऑब्वियसली, मैप हेडर ग्रुप, और ज़रूरी नहीं है लिखो, कुछ भी लिख दो, तो एच जी, एच जी लिख देते हैं, एच जी, ठीक है, शॉर्ट करने के लिए। एंड अगेन ये रिटर्न कर रहे हैं, ये किसे रिटर्न करेगा, ये करेगा टी आर टैग को रिटर्न, ठीक है। सेव करूँ तो उसमें और इसमें डिफरेंस है, उसमें डायरेक्ट टी आर लिख रहे थे, अब हेडर ग्रुप डॉट मैप किया है उस पर टी आर टैग लगाया, ठीक है। अब जैसे टेबल में प्रॉप्स पास किए हैं, टी आर टैग में भी प्रॉप्स पास करना है, बट कैसे, तो ये जो देखो एच जी है ना, एच जी, एच जी डॉट करते देखो आएगा गेट हेडर प्रॉप्स, ठीक है, ऐसे फुटर भी था, तो ये लेंगे और इसको स्प्रेड कर देंगे जैसे ऊपर किया हुआ है, ठीक है। तो एक तो पैटर्न यही है, प्रॉप्स लेना है और उसके कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट में स्प्रेड कर देना है। जैसे टेबल के प्रॉप्स टेबल में दिए, हेडर के हेड के टी आर में और बॉडी के नीचे देंगे, ठीक है। अब ऑब्वियसली ये तो एम्प्टी है, इसमें देना है अब क्या था नीचे टी एस टैग, तो टी एस टैग देना है, बट यू विल सी तीन टी एच हैं यहाँ पे, तो ये इस पर भी मैप करना है, राइट। तो मैप करेंगे फिर से किस पे, H G dot headers, right. Array होगी, इस पर मैप करेंगे। सो इसमें लिख देंगे हेडर, हर एक हेडर मिलने वाला है, और उसके लिए रिटर्न करेंगे यहाँ पे टी एच टैग। कैसे करेंगे, अंदर क्या देंगे डेटा, सो हेडर डॉट, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, यहाँ पे एक मेथड है रेंडर मेथड, उसको कॉल करेंगे, इसमें टाइप बताना है क्या चीज़ रिटर्न करनी है। सो हेडर, ठीक है, और इसमें भी प्रॉप्स पास करना है। तो यू सी हर एलिमेंट में प्रॉप्स पास तो करनी है। प्रॉप्स कैसे करेंगे, अगेन स्प्रेड कर देंगे किसको, header dot get header props, ठीक है, इसको कॉल करेंगे। और देखो ये दोनों चीज़ हमने सेम कर दी क्योंकि उसमें एक गड़बड़ है। जो ये है ये हेडर ग्रुप है, तो यहाँ पे हेडर ग्रुप के प्रॉप्स देने हैं, ठीक है, सॉरी माय बैड, अब ठीक है, now this is perfectly fine. और अगर अब हम चेक करें, यू सी आ चुके हैं, ये आ चुकी है, लेकिन नीचे का डेटा क्यों आ रहा है, ओके सॉरी, ये मैप रखा है, इसको मैं करता हूँ कमेंट इसे भी। तो अभी बॉडी के अंदर भी कमेंट है सब, हेडर में भी कमेंट है सब, सिवाय इसके जो हमने React Table से बनाया। इसमें देखते हैं सो ये रेंडर हो रहे हैं, ठीक है। और ये देखो कोई स्टाइलिंग नहीं है, क्योंकि अनलाइक एम यू आई यहाँ पे हमें पूरी आज़ादी है कुछ भी कस्टमाइज़ करने की, सिर्फ ये फंक्शनलिटी दे रहे हैं। सो ऐसा करके हमने हेडर रिटर्न कर दिया। अब बॉडी के लिए क्या करेंगे, सो बॉडी का जो है इससे ईजी रहने वाला है। देखो कैसे, सबसे पहले हम क्या करेंगे, पहले तो बॉडी में उसके पास करने हैं प्रॉप्स, so dot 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 spread get table body props, ठीक है, कॉल किया, ये होगा काम एक ख़त्म। अब दूसरी चीज़ डायरेक्ट मैप करेंगे, किस पे, रोज़ ऊपर से मिली है, rows dot map, so I I लिखो रो लिखो मर्जी है, ठीक है, और पैरेंथेसिस, पैरेंथेसिस नहीं लगा सकते इस बार, क्यों, क्योंकि इस बार हम क्या कर रहे हैं, पैरेंथेसिस लगाने का मतलब क्या, रिटर्न कर रहे हैं, है ना, रिटर्न नहीं करना, उससे पहले एक चीज़, एक चीज़ और करनी है, रिटर्न करेंगे यहाँ नीचे, ठीक है, कुछ करेंगे, बट उसके पहले क्या करना है, उसके पहले एक फंक्शन है प्रिपेयर रो, इसमें रो पास कर देंगे ऊपर से, ये करना है, इसकी वजह से हम कर्ली ब्रैकेट लगा रहे हैं, अदरवाइज डायरेक्ट रिटर्न कर सकते थे। सो रिटर्न क्या करेंगे, अब ऊपर रिटर्न किया था, ऊपर रिटर्न किया था टी आर टैग, ऑब्वियसली इसमें भी करेंगे क्योंकि लिटरली उसमें फॉर्मेट था ओरिजिनल टेबल में टी आर टैग, उसके बाद टेबल हेडिंग, नीचे फॉर्मेट है टी आर टैग, उसके बाद टी डी, ठीक है, तो यही करना है यहाँ पे, रिटर्न करेंगे टी आर, ये लगाया टी आर टैग, और इसमें पास करना है प्रॉप्स, तो dot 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 row रो लिया डॉट गेट रो प्रॉप्स, तो देख रहे हो रो पे जब मैप किया था तो उसके प्रॉप पास कर दिए। अब इसके अंदर हमें देना है, मैप करना है, और ये तीनों ऐसे एज इट इज़ आने चाहिए। सो मैप करेंगे किस पे, डायरेक्ट रो पे, row dot cells dot map, correct. अब यहाँ आई लिखो, सेल लिखो, मर्जी है। इस पर मैप किया और ये रिटर्न हो रहा है। अब डायरेक्टली टी डी दे देंगे, T D type, and again same pattern यहाँ पे रिपीट। टी डी में सबसे पहले प्रॉप्स लेंगे, सो स्प्रेड करेंगे किस चीज़ को, cell dot get cell props call किया और इसके अंदर रेंडर कर देंगे actual data. So cell dot render cell, just like that. तो पहले था ये, अब है ये, दो तीन लाइन एक्स्ट्रा हो गया I know दोनों केसेस में ही, और हमारा डेटा आ चुका है। But still trust me it is worth it. क्यों? क्योंकि अब हम इसमें Sorting, Pagination, फिल्टर्स ये सब ऐड कर सकते हैं, अलग प्लगइन्स हैं उसके। सो, उसके लिए हमें क्या करना होगा, ये पहला ऑब्जेक्ट था, इसके बाद कॉमा लगाऊंगा मैं, प्लगइन्स जितने प्लगइन्स देने हैं दे सकते हो, ठीक है। सो, पहले तो मैं इसको क्लीन करता हूँ थोड़ा। So this is how it looks. और एक और मज़े की चीज़, हमने इसमें कोई की पास नहीं करी, राइट? एंड चेक करा तो कोई एरर भी नहीं आ रहा। ऐसा क्यों? क्योंकि हमने जो प्रॉप्स पास किया ना, मैप करते हुए जैसे प्रॉप्स पास कर दिए, ये प्रॉप्स पास कर दिए, तो इसमें खुद ब खुद ये मैनेज कर रहा है वो सब। Sorting करनी है तो उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए बहुत ईजी है, हमें सिंपली इसमें से हुक लेना है, यूज़ सॉर्ट बाय हुक, ठीक है। ये लिया, इसको सिंपली हम पास कर देंगे यूज़ टेबल में ही, कॉमा लगा के प्लग इन ऐड करने थे तो हमने ऐड कर दिया यूज़ सॉर्ट बाय, ठीक है। अब काम कर जाएगा नहीं, देखो कुछ नहीं हो रहा। सो, इसको यहाँ हमें देना है हेडर में, ठीक है। हम सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे इसके अंदर जो टी एस टैग है इसके प्रॉप्स में उसके पास प्रॉप कर दे, उसके प्रॉप्स पास कर देंगे इसमें। और इनफैक्ट एक कंफ्यूजिंग हो रहा तो मैं क्या करता हूँ, इसे कॉलम लिखता हूँ, कॉलम, ठीक है। सिंस डॉक्यूमेंटेशन पे यही है तो मैंने इसलिए ले लिया, ठीक है। बस मैंने नाम बदला, डजेंट मैटर। अब मैं क्या करूँगा, मैं लिखूँगा देखो क्या, column dot get sort by toggle props, इसको कॉल कर दूंगा, सेव। अब देखो क्या हुआ, यहाँ आए, मैं इस पर क्लिक करूँगा, सॉर्ट कर पा रहा हूँ मैं सैलरी के बेसिस पे, ठीक है, और आईडी के बेसिस पे भी। सो ये काम कर रहा है, ठीक है। सो लिटरली ये लाइन ऐड करनी थी हमें। और तुम्हें लग रहा हो कि नाम बदल से कुछ हो गया, तो ऐसा नहीं है, अगर मैं हेडर रखता still it will work the same.
बट मैं इसको कॉलम ही रहने देने वाला हूँ, ठीक है। सो क्या किया मैंने, इस लाइन को अगर मैं कट करूँ दोबारा, ये था पहले, इसको कॉल करते वक्त हमने पास कर दिया column dot get sort by toggle props, ठीक है, जस्ट लाइक दैट। सो इसी तरीके से हम Sorting कर सकते हैं। अब देखो मैं Pagination दिखाने वाला हूँ, क्योंकि ऑब्वियसली टेबल में Pagination होनी चाहिए, बट उसके पहले एक चीज़ और, सॉर्ट तो मैं कर पा रहा हूँ बट मुझे यहाँ दिख नहीं रहा कि असेंडिंग है डिसेंडिंग है। हाँ वैल्यूज देख के तो पता ही लग रहा है। तो उसके लिए what we can do, headers में एक चीज़ कर दूंगा टी एस टैग के अंदर ही, ये जो लिखा हुआ है ना, इसके बाद मैं एक चीज़ और ऐड कर दूंगा, एक स्पैन टैग। मैं कह दूंगा column dot is sorted, sorted है, अगर सॉर्टेड है तो इस एक स्पैन टैग दे दूँ, ठीक है। अब स्पैन टैग में लिखा क्या हुआ वो मैं दिखाता हूँ। ये कंडीशन तो हुई अगर सॉर्टेड है तो उसके बाद स्पैन टैग दिखा दूँ। अब सॉर्टेड है और अगर डिसेंडिंग है, डिसेंडिंग ऑर्डर में, उस केस में दिखा दो, अगर डिसेंडिंग ऑर्डर में है वी, अदरवाइज ए, ए मतलब ए शेप है। ये मैंने एग्जांपल के लिए लिया है, अभी कोई और आइकन दिखाता हूँ मैं। इस पर क्लिक करूँगा कुछ नहीं आ रहा, देखो सॉर्टेड नहीं है क्योंकि है ना, क्लिक करूँगा ये देखो असेंडिंग ऑर्डर में तो ये आ गया, डिसेंडिंग करूँगा तो ठीक है वी आ गया। अब इसकी बजाय अपना आइकन दे सकते हो कोई भी, React आइकन यूज़ कर लो या फिर इमोजी दे दो। जैसे कि अगर विंडोज़ में हो तो विंडो की जो होती है स्टार्ट की वो, और कॉलन दबाओगे तो ये इमोजी का आ जाएगा, ठीक है। मैंने आपका दिया, सॉरी आपका मुझे इसमें देना है या डाउन का, तो डाउन के लिए अगेन मैं दे सकता हूँ, ठीक है। और हाँ ऑफकोर्स आइकन है, स्ट्रिंग है मतलब, ठीक है, स्ट्रिंग में। और एक चीज़ और करूँगा, ये एकदम चिपके हुए आएंगे उससे, इसलिए मैं एक एक स्पेस और ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। अब देखते हैं, ये देखो आइकन आ रहा है, ठीक है, इसका भी इसका भी जूम करता हूँ थोड़ा। अब आपका आइकन पता नहीं ऐसा क्यों आ रहा है, तो कोई और इमोजी यूज़ कर सकते हो, इसलिए मैंने ये आइकन यूज़ किया है, ये इमोजी बल्कि। सो इस पर क्लिक करूँ, यू सी, ठीक है, तो ये काम कर रहा है। अभी थोड़ी स्टाइलिंग और देता हूँ Pagination से पहले, ठीक है। तो स्टाइलिंग भी बड़ी ईजी रहेगी। जैसे अगर इसमें जाते हैं, और अभी मैं डायरेक्ट टेबल सेलेक्ट करके दे रहा हूँ, ठीक है। सो देखो मैंने थोड़ी सी स्टाइलिंग दे दी खुद ब खुद, क्या क्या है आईडी मतलब डेटा तो ऑलरेडी है वो, बट मैंने हेडर को कर दिया ब्लैक और फॉन्ट वाइट और बाकी ऐसा है, ठीक है। बॉर्डर को लैप्स कर दी तो इसलिए बॉर्डर नहीं दिख रहे, और होवर इफेक्ट लगा दिया थोड़ा, ठीक है। इनफैक्ट होवर इफेक्ट को लाइट करना चाहो सो कर सकते हो, ठीक है, ये ज़्यादा बेटर लग रहा है। ओके, तो स्टाइलिंग दिखा देता हूँ अगर किसी को देखनी हो तो। स्क्रॉल करता जा रहा हूँ मैं धीरे धीरे।
ठीक है, बस ये है स्टाइलिंग। सो इससे क्लोज करते हैं। अब Pagination दिखानी है तो ऑब्वियसली तीन इससे तो दिखेगा नहीं, ज़्यादा डेटा चाहिए। सो उसके लिए मैं इसे हटाऊँगा, ये जो है ये डेटा नहीं चाहिए। इनफैक्ट डेटा कहाँ से लेंगे हम, एक एसेट के अंदर मैंने ऑलरेडी फाइल बनाई है डेटा डॉट जेसन, इसके अंदर डेटा एरे है, ठीक है, ये डेटा चाहिए। So import asset slash JSON data और इसमें से लेंगे डेटा, इसी के साथ वो यूज़ आएगा। ये देखो हो गया, ठीक है। बट एक चीज़ और, बट एक चीज़ और कि डेटा में जाता है, मैंने एक चीज़ और ऐड कर दी, नेम का फील्ड और ऐड कर दिया, ठीक है। सो दिखाता हूँ, name, this will be name, okay, and make sure ये ऑर्डर मैच होना चाहिए। सेकंड वाला नेम है, थर्ड जेंडर, फिर सैलरी, ठीक है, ID, second name, third gender, फिर फिर सैलरी, इसी के साथ ये भी मैच होगा, ठीक है। Sorting अब भी काम कर रही है और है कितने, बहुत सारी क्योंकि लिटरली आईडी से सॉर्ट करें तो देखो फिफ्टी लोग हैं। ये नेम से सॉर्ट हो गए, ये जेंडर से सॉर्ट हो गए, सैलरी से सॉर्ट हो गए, ठीक है। सो Pagination का यही पॉइंट आएगा क्योंकि लिटरली अभी तो फिफ्टी पाँच सौ होते तो एक एक करके थोड़ी देखता रहता मैं सबको, ठीक है। सो Pagination बहुत ईजी है इसमें। उसके लिए हमें एक और हुक चाहिए ऊपर से React Table में से ही, यूज़ Pagination, ये लेंगे, बहुत ही ये देखना क्या करूँगा मैं। सॉर्ट बाय के बाद जैसा कि यहाँ प्लगइन्स ऐड करने हैं हमें सारे, यूज़ Pagination ये ऐड कर दिया, ठीक है, बस हो गया, हाँ बस हो गया। अब इसमें रोज़ नहीं लेनी, इनफैक्ट रोज़ के बजाय पेज ये लेना है और मैं पेज पे करना ना कि रोज़ पे, बस ये करना। अगर इसी पे चेक करना है तो दस आ रहे हैं बस, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट इसमें React Table में सेट है कि एक पेज पे दस ही एलिमेंट आने चाहिए। सो इस टाइम ऑलरेडी Pagination अप्लाई हो चुकी है, बस पॉइंट इज स्विच कैसे करना आगे पीछे पेज में, उसके लिए भी यहाँ पे फंक्शन मिल जाएंगे हमें। हमें क्या क्या चाहिए इसमें से, कुछ और चीज़ें चाहिए हमें। हमें चाहिए नेक्स्ट पेज, प्रीवियस पेज, ये दो चीज़ें चाहिए। तो अगर मैं नीचे दूँ, टेबल के बाहर बाहर आ गया मैं, यहाँ पे एक डिव देता हूँ, आर्टिकल दे सकते हो जो मर्जी, इसके बीच में बटन देते हैं, बटन इसमें लिखा है प्रीवियस, प्रीव, और एक और बटन जिसमें लिखा है नेक्स्ट, ठीक है। प्रीव वाले में मैं दे दूंगा ऑन क्लिक, प्रीवियस पेज सिंपली पास किया, कॉल कुछ नहीं। नीचे वाले में ऑन क्लिक नेक्स्ट पेज, ये फंक्शन ऑलरेडी है तो हमें कुछ नहीं करना, बस दिए। ये देखो दिख रहा है बटन नीचे, इन्हें स्टाइल कर सकते हो। बट अगर मैं अभी क्लिक करूँ, ये देखो पेज स्विच हो रहा है फिफ्टी, ठीक है, इसके बाद कुछ नहीं है। और प्रीवियस में भी जा सकता हूँ मैं, लेकिन इसके बाद कुछ नहीं है। तो एक तो बटन को स्टाइल भी करेंगे, उससे पहले एक चीज़ इसे डिसेबल भी कर सकते हैं हम। अगर अभी एक्स, अगर फर्स्ट पेज पे हैं तो प्रीवियस तो जा नहीं सकते, तो उसके लिए हमारे पास क्या है, कैन, कैन प्रीवियस पेज और कैन नेक्स्ट पेज, तो बटन में दे देंगे डिसेबल। अगर कैन प्रीवियस पेज नहीं है तो डिसेबल कर दो। Same goes disable can next page नहीं है तो डिसेबल कर दो, नॉट नहीं है तो। सो स्टार्टिंग में देखो प्रीवियस पेज नहीं है, नेक्स्ट वाला ही है, और फाइनल पे पहुँचते ही नेक्स्ट वाला नहीं है, सिर्फ प्रीवियस है। तो इसके साथ देखो कितना ईजी है। और स्टाइलिंग अगर देनी है तो, तो कुछ नहीं, बटन को भी दे देंगे डायरेक्ट। सो देखो मैंने बटन की भी स्टाइलिंग कर दी, कैसे करी है, ब्लैक कर दिया और डिसेबल है तो ये कर दिया, ठीक है। इसको चेक करना है तो फाइनल वाले पेज पे पहुंच के ये डिसेबल है। स्टाइलिंग देखनी हो तो बी टी एन कंटेनर डिव बनाया है, उसके अंदर दो बटन जैसे थे, और ये कंटेनर के लिए स्टाइलिंग, ये कंटेनर के अंदर जो बटन है, और अगर बटन डिसेबल है तो क्या है स्टाइलिंग, ठीक है। तो ये ठीक है। अब फाइनल पेज पे आऊँ मैं, मुझे कैसे पता लगेगा, जैसे अगर यहाँ हूँ मैं, अब मुझे कुछ आइडिया नहीं कितने आइटम है, तो उसके लिए हमें दिखा भी सकते हैं बीच में कितने आइटम अवेलेबल हैं, बीच में दिखा दो, ऊपर दिखा दो, ठीक है। सो बटन के अलावा यहाँ मैं दे सकता हूँ स्पैन टैग, स्पैन दे दो, पी दे दो, मज़े है, क्योंकि मैं इसे डिस्प्ले फ्लेक्स कर चुका हूँ तो पी टैग में भी डजेंट मैटर। तो मैं कह दूँगा टू ऑफ फाइव, तो जैसे दिख रहा है टू ऑफ फाइव, बट ये ऑब्वियसली स्टैटिक है, तो ये नहीं चाहिए। एक्चुअल कैसे मिलेगा, एक्चुअल इसमें से मिलेगा। मैं लूँगा क्या, एक तो स्टेट लूँगा, स्टेट में से पेज इंडेक्स, ठीक है, और एक चीज़ पेज काउंट, ये दो चीज़ें लूँगा। पेज काउंट और बेसिकली कितने पेज हैं टोटल, तो ऑब्वियसली फाइव के बजाय तो पेज काउंट आना है, पेज काउंट, और टू के बजाय अगर मैं लिखता हूँ पेज इंडेक्स, तो ऑब्वियसली इंडेक्स ज़ीरो से स्टार्ट होती है, तो ज़ीरो दिख रहा है, ठीक है। तो ज़ीरो के बजाय मैं इंडेक्स प्लस वन दिखा दूंगा। सो अभी फर्स्ट पेज पे, सेकंड पेज पे, थर्ड, फोर्थ एंड फाइनल, ठीक है। सो ये भी इतना ईजी है इससे। अब एक चीज़ और बची कि अगर मुझे चाहिए हो, मुझे डायरेक्ट लास्ट पेज पे जाना है, ठीक है। अगर डेटा और बढ़ा देता मैं, मान लो ढाई सौ लोग हैं, अब सो देखो मैंने सौ आइटम ऐड कर दी, ठीक है, तो ऑब्वियसली एक एक करके लास्ट तक नहीं पहुंचूंगा मैं। So what I can do, यहाँ पर हमें एक चीज़ और मिल रही है, go to page. So I will simply say गो टू पेज, ठीक है, गो टू पेज, और इसमें हमें सिंपली पास करना है किस पेज पे पहुंचना है। तो व्हाट आई कैन डू, इस स्पैन के अलावा, सॉरी स्पैन नहीं बटन, इस बटन के अलावा यहाँ पे मैं दे सकता हूँ बटन, और इसमें मैं लिख देता हूँ first page on click go to page one, ठीक है। और इसी को मैं कॉपी करता हूँ लास्ट में, इस पर लिख देता हूँ लास्ट, आइकन ऑब्वियसली यूज़ कर सकते हो। लास्ट पेज कैसे पता लगे, पेज काउंट माइनस वन, या ऑफ कोर्स पेज काउंट से टोटल पेज मतलब। सो ये देखो फर्स्ट दिख रहा है और लास्ट दिख रहा है, तो फर्स्ट पर क्लिक करता हूँ, सेकंड पे हूँ। ऐसा क्यों? क्योंकि हमें इंडेक्स पास करनी है ना कि पेज नंबर, सो ज़ीरो। अभी फर्स्ट पेज पे हूँ, इस पर क्लिक करते डायरेक्ट टेन पेज पे हूँ, तो ये तो काम कर रहा है, ठीक है। और डिसेबल का भी इसमें दे सकते हैं, डिसेबल के लिए दे सकते हैं कि अगर already tenth page first zero page पे है तो फर्स्ट पेज का तो दिखाने का मतलब नहीं बनता, तो हम क्या देंगे, पेज इंडेक्स अगर ज़ीरो है तो डिसेबल कर देंगे, यस, बस ये पास करना है। सो इसलिए स्टार्टिंग में ज़ीरो है, नेक्स्ट पे जाती आ गया अवेलेबल, ठीक है। इस पर आते ही थ्री फोर थ्री फोर, इस पर आते ही डायरेक्ट वन, ठीक है। एंड सेम चीज़ हम नीचे भी दे देंगे, डिसेबल कर दो। अगर कब कब डिसेबल करना है, अगर ऑलरेडी लास्ट पेज पे है, कि अगर page index page count minus one, ठीक है, कि अगर इंडेक्स जो है वो पेज काउंट माइनस वन मतलब लास्ट इंडेक्स से इक्वल है या उससे बड़ी है तो उस केस में डिसेबल। तो अगर मैं जाता हूँ इस पेज पेज पे, लास्ट पेज पे पहुँचते ही दोनों डिसेबल हैं, ठीक है, तो नेक्स्ट आ ही नहीं सकता उससे, और वो भी लास्ट, और फर्स्ट पे पहुँचते ही है, तो दोनों को सही काम करना है, ठीक है। ऑफ कोर्स ये टेन आउट ऑफ टेन इसलिए आ रहा, मैंने इसकी विड्थ कम दे रखी है, तो विड्थ बढ़ा सकते हो इसकी कंटेनर की, ठीक है। सो ये काम कर रहा है टेबल ढंग से। एंड ऐसे ही इनपुट टैग भी ले सकते हो। सो उस इनपुट टैग में तुम यूज़र से वैल्यू लोगे तो उसको कौन सा पेज पे आना, थ्री फोर, और यूज़र स्टेट से बना सकते हो बेसिकली वो तो, और उसके बाद फंक्शन कॉल करोगे ऑन चेंज पे और यही पास कर दोगे, ठीक है। तो वो तो प्रीटी बेसिक है, उसमें कुछ नहीं करना। और वैसे ऑन चेंज में हम डायरेक्टली बनते हैं ना, ऑन चेंज में यूज़ स्टेट का जो वेरिएबल है उसकी वैल्यू बदलना और यूज़ इफेक्ट में लगाना कि जैसे इसकी वैल्यू बदले तब अगले पेज पे जाए, ठीक है, ताकि उसमें सेट अमाउंट भी लगा सको बेसिकली।
अब एक चीज़ और दिखानी थी कि जैसे बाय डिफ़ॉल्ट इसमें दस सेट हैं, ठीक है, पर पेज दस अलाउड है, मुझे तो पाँच करने हैं आप। तो अगर हमें पेज साइज़ ऑलरेडी सेट करना है तो सिंपली क्या करेंगे, हुक में जब डेटा पास कर रहे हैं, यहीं पे देखो एक आएगा इनिशियल स्टेट जो हम पास कर रहे हैं, ठीक है, तो इसमें दे देंगे पेज साइज़, ये मैं दे सकता हूँ कुछ, मान लो मैं देता हूँ फाइव, ठीक है, पेज साइज़ फाइव है। अब रिलोड किया, ये देखो पाँच ही साइज़ है, ठीक है, ट्वेंटी पेज हुआ है, लास्ट पे पहुँचेंगे डायरेक्ट ट्वेंटी पे आ गए, ठीक है, फर्स्ट पे आ गए। सो मैं दे सकता हूँ अपनी मर्जी से थ्री दे दिया मान लो, तो तीन ही अवेलेबल हैं, उसके हिसाब से शिफ्ट हो रही है, ओके। तो मतलब अगर मैं ट्वेंटी फाइव दूंगा तो कितना आएंगे, ऑफकोर्स चार पेज, या अगर twenty, twenty five, second, third, fourth, ठीक है। और इसके अलावा एक चीज़ और दे सकते हैं, मान लो मैं देता हूँ वापस से फाइव पेज, पेज साइज फाइव, और पेज इंडेक्स, इनिशियल इंडेक्स भी दे सकते हैं। मान लो मैं कहता हूँ फाइव, तो जब जब रिलोड करूँगा वो डायरेक्ट फाइव इंडेक्स पे ही रहेगा। फाइव इंडेक्स मतलब सिक्स पेज बेसिकली, ठीक है। तो या तो ज़ीरो पास कर दो, और बाय डिफ़ॉल्ट भी ज़ीरो है तो कुछ मत करो। पेज साइज फाइव, और ये भी अगर मैं हटा दूँ तो बाय डिफ़ॉल्ट, बाय डिफ़ॉल्ट टेन ही है, और यही बेटर है, ठीक है, दस, करेक्ट, जस्ट लाइक दैट। तो Pagination भी आई होप समझ में आई होगी एक एक चीज़, और इसका सोर्स कोड मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, right. So you can play with this. और ये मैंने सीखा इसलिए क्योंकि जो React का एडमिन डैशबोर्ड है उसमें React Table यूज़ कर रहे हैं, और ये सबसे बेस्ट बात ये पूरी कस्टमाइजेबल है, जैसे चाहो वैसे कस्टमाइज करो, right. And one more thing, ये React Table है, और अगर हम जाते हैं टेन स्टैक टेबल पे, सो ये और React Table सेम ही चीज़ है। पहले इसका नाम React Table होता था, अब टेन स्टैक टेबल है, और ये वर्जन एट में है, वर्जन सेवन में अब भी React Table ही है। सो ऐसा नहीं है कि React Table बेकार हो गई है, ये, ये लेटेस्ट, ठीक है, दोनों ही यूज़ हो रही है, दोनों ही यूज़ हो सकती है साथ में, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। एंड let me know अगर इसके ऊपर भी वीडियो चाहिए, टेन स्टैक टेबल के ऊपर भी, गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे तो वैसे अगर ये ढंग से समझ लिया है तो माइग्रेशन टू वी एट, इसमें तुम पढ़ सकते हो सारी चीज़ें, ठीक है। ये लेने के बजाय अब ये लेना है, यहाँ लिखा हुआ है कि बेसिकली माइनस क्या करके प्लस क्या करना है, और ऐसा भी नहीं है कि React Table को कोई यूज़ नहीं करता। अगर मैं दिखाऊँ N P M pack, N P M की वेबसाइट पे, तो यूज़ React Table, और हम आज के डाउनलोड भी देखें सिर्फ एक वीक के, तो उसमें भी एट लाख डाउनलोड है, ठीक है। So you can literally see काफ़ी पॉपुलर लाइब्रेरी है, राइट, वी सेवन। और हम चलते हैं अगर, तो यू सी ये, ये है इसका, ये इसका एट वर्जन। तो उसे इंस्टॉल करने के लिए हमें ten stack slash React Table use करना पड़ता है, और इसके ऑब्वियसली वीकली डाउनलोड अभी भी उससे कम है, जबकि ये इंक्लाइनिंग पे है, देखो है ना, और स्टार्ट जब हुआ तब तो एक ही लगता है, राइट। तो इसका टाइम, टाइमलाइन देख सकते हो कि ये काफ़ी लेटेस्ट लाइब्रेरी है, उसी का अपग्रेड वर्जन है ऑब्वियसली <laughs> लेटेस्ट क्या। तो लेट मी नो इसके ऊपर भी अगर वीडियो चाहिए या नहीं।